विद्यार्धी मित्रों आव विडियो मा दोरन नव विशय विग्ण्यान प्रक्रण पांच सचीव नो पाया नो एकम विशय चर्चा करीशु। रोबर्ट हुके बूच नामना पदार्थ जे व्रुक्षनी छालमा धी प्राप्त थाय चे त्यानू आ निर्मित सुक्समदर्शक की अंत्रती उलोकन कर्यू तो तेमने तेमा अनेक नाना खानाओ जुवा मल्या जेनी सम्रचना मदमाकीना मदपुडा जीवी जुवा मली रो जे सौथी प्याला रोबर्ट हुके जोयू के सजियो मा भिन्न भिन्न एकमो है चे आ एकमोनू वर्णन करवा माटे जीवी विग्ण्यानमा आज सुधी कोस सब्दनो भ्योग कराय चे शजियो सेना मनेला होय चे एना माटे एक प्रवुती जुईशु डुंग्डीना कदन एक नाना टुकडानी अंदनी सपाटी माधी पटल जेने अधीस्तर अत्वा पातरू आवरण कईये ते उतारी तेने काचनी स्लाइड पर मुको तेनी पर पाणीनू एक टिपू मुको अने खातरी करी लेवी के आ पटल बिलकुल सिधु हो जुए अवे तेना पर आयोडीन टिपू मुकी तेनी पर परपोटा ना रहे ते रीते कवर स्लिपटा को आ रीते डुंगडीना पटल नी अस्थाई के हंगा मी स्लाइड बन से तैयार करेली स्लाइड ने अवे सुक्समदर्शक यंत्रमा निहाडिये तो तेमा एक सरकी समरचना धरावता खानाओ जेने नानी नानी शमरचनाओ भेगी मली ने एक मोटी शमरचना जेने डुंगडीनु सलकी आवरण कईये ते बनावे चे आम डुंगडीना कोशो एक समान समरचना धरावे चे जेने डुंगडीना कद साथे कोई शबंद न थी आ नानी नानी शमरचनाओ डुंगडीना कदना सल पड़की पड़नों मुणफूत एकंचे, आ सम्रच नाउने डुंगडी ना कोशो कहे चे, आम आपनी आसपास जोवा मरता दरेक सजीयों एक कोशो तीज बनेला होई चे, विशालन क्षमता दरावता लेंस ना संसोधन ने आधारे, वदू शक्षम सुक्स्म दर्शक यंत्र पर नुपन संसोधन धयू, एना परती जानी शकायू के किटलाग सजीयों नू बंदारन मात्र एक कोश्णुज बनेलू होई चे, जैने एक कोशी य सजीयों कहे चे, उदारन तरीके अमीबा, पैरामिश्यम, क्लेमिडोमोनास, बेक्टेरिया वगेरे, बिजी बाजुए एक करता वधारे कोशो ना वनेला सजीयो मां गणा कोशो नू समूर चाये चे, जे भिबिन्न कारियों माटे सरील ना जुदा जुदा बागो सर्जे चे, जैने बहु कोशिय य सजीयों कहे चे, प्रत्यक बहु कोशिय सजीयू उर्व अस्तित्व दरावता एक कोशमाथी क युदा-जुदासजीयों, विबिन्न प्रकार ना कोशों धरावेचे, एजृत्य एक सजीयुपन, विबिन्न प्रकार ना कोशों धरावेचे, जेम के मानव सरीर मा विवीत कोशो जेवा के सरणस्नायु कोश, रुधिर कोशो, चेता कोश, अस्थी कोश, मेद कोश, अंड कोश, सुक्र कोश, वगेरे होई छे आ कोशोनो विशीष्ट कारियने सबंदीत आकार अने कद होई छे केटलाक कोशोनो आकार अमीबाना कोशनी जेम बदलता रहे छे, जयरे केटलाक कोशोनो आकार नियत होई छे दाकला तरीके चेता कोशो लाक्षणी काकार धरावे छे प्रत्यक जीवंत कोश केटलाक पायाना कारियो करवानी क्षमता दरावेचे, जे बदात सजीयोनी लाक्षनिताचे, बवकोशी ये सजीयोमा स्रम विभाजन जुवा मडेचे, जेमके मानव सरीर्मा विभिन्न बागो विभिन्न कारियो करेचे, रदय रुदीरपंपनु, ज धटर, खोराकनु पाचन वगेरे, प्रत्यक कोश केटलाक विशिष्ट गताको दरावेचे, जे कोशीय अंगीकाओ स्वरुपेवईचे, प्रत्यक अंगीका नियत कारिय करेचे, जेमके कोश मा नवा द्रवियोनु निर्मान करे, कोश मा थी उत्सर्ग द्रवियने दूर क करेचे, वगेरे. कोश आंगीकाओने कारणे जिव्वनीक समता दरावेचे, औने बदा कारियो करेचे, आंगीकाओ एकत्रित्थ्थैने पायाना एकमो बनावेचे, जेने कोश कहेचे. रस्प्रद वाते चे के बध्धाज कोशो समा नंगी का ओधरावे चे, तेमना कारिय अने तेमना द्रब्यमा फेर पड़तोर नती, अथ्वा तो कया सजीवमा जोवा मले चे, तेना ती फेर पड़तोर नती कोश सानो बनेलो चे, कोशनु बंदानी आयोजन सू चे, आपनने प्रत्य कोशमा मुटे बागे त्रोन लाक्षानिक ताओ जोवा मले चे, कोश्रस पटल, कोश केंद्र अने कोश्रस कोशनी आ बद्धी लाक्षानिक ताओ ने ली ते, कोश मानी बद्धीज प्रवुतियो अने कोशनी तेमना परियावन चाथे आंतर क्रियाओ सक्य बने चे कोश रस्पटल अथ्वा कोशी य पटल कोश्रस पटल कोश्टनू सवती बारनू आवरंचे, जे कोश्टने तेना बाईय परी आवरंथी अलग करे चे कोश्रस पटल केटलाक ध्रव्यो ने कोश्मा प्रवेश्वानी अने कोश्टनी बार निकडवानी मन्जूरी आपे चे कोस्रस पटल केटलाक अन्य द्रव्यों नी गतिसिलताने पण अवरो देचे, आथीज कोस्रस पटलने पसंगी मान प्रवेसिल पटल पण कहेचे केटलाग द्रव्यों जेवा के कार्बन डायोकसाइड के ओक्सीजन कोश्र स्पटल माथी बार जाई छे जे क्रिया ने प्रस्रण कहे छे आ क्रिया मा द्रव्य वदू समकेंद्रन तरब थी ओचा समकेंद्रन तरब त्वरित गती सिलता धरावे छे ज्यारे कोश्मा कार्बन डायोकसाइड नू समकेंद्रन बार ना परियावरण मा कोश्माना कार्बन डायोकसाइड ना समकेंद्रनी शापेक्षे वधे छे त्यारे कोश्मानो कार्बन डायोकसाइड कोश्मी बार निकले छे ते जरीते ओक्सीजननू समकेंद्रन कोश्मा गटे छे त्यारे कोश्मा ओक्सीजन प्रस्रननी क्रिया द्वारा प्रवेश शे छे आथी प्रस्रण वात विने में माटे अगत्यनी भूमी का कोष तेमच कोष ना बाईय परियावरण बच्चे भजवे छे पाणी ना अनुओनी गती पन प्रस्रण ना नियमोने अनुशरी ने पसंगी सिल प्रवेश्चिल पतल द्वारा थाई चे जेने आसरूती अथ्वा अभीशरण कहे चे पाणी मा द्राव्य पदार्तो पन पाणी ना वधू समकेंदरन तरब थी अर्द प्रवेश्चिल पतल द्वारा पाणी ना ओचा समकेंदरन तरब वहन पामे चे सरकरा केकशार ना पाणी थी बनेला द्रावण मा जो प्राणी कोष के वनस्पती कोष ने मुक्वा मा आवे तो नीचे नी त्रोन पई की कोई एक बाबत जोवा मल से 1. जो कोष नी आसपास पाणी नू माध्यम वधू समकेंद्रन वाणू होय अर्थात बारनू द्रावण घणू मंद होय जेती कोष आसुरूती द्वारा पाणी मिलवे चे जेती कोष फुलेला जुवा मले चे आवा द्रावण ने हाइपो टोनिक द्रावण एटले के अधो सांद्र द्रावण कहे चे 2. जो कोष नी अंदर अने कोष नी बारना माध्यम मा पाणी नू समकेंद्रन समान होय तो तेमा पाणी नू कोष रस्पटल द्वारा वहन थतू नती जेती कोष समान कद दरावतो स्थाही रह शे आवा द्रावण ने आईसो टोनिक द्रावण एटले के सम सांद्र द्रावण कहे चे 3. जो कोष ना अंदर ना माध्यम करता पाणी नू समकेंद्रन बारनी तरप के माध्यम मा उचु होय तो कोष आस्रुती द्वारा पाणी गुमावे चे जेती कोष चीमडाई जाई चे आवा द्रावण ने हाईपर टोनिक उधारन तरीके इंडाने मंद HCL मा मुकवामा आवे तो तेनू कवच दूर थाई पछी तेमा पाणी आस्रुती द्वारा दाखल थाई एटले इंडु फूले चे तेवी जरिते सांद्र क्षारिय द्रावण मा जो इंडाने मुकवामा आवे तो तेमाथी पाणी दूर था जीती इंडु संकोच आई छे आ प्रक्रिया द्वारा सुकी द्राक्स जर्दालु वगेरे मिलवी शकाई छे एक कोशिय मिठा जर्णा सजीयो अने मुट्टा भागना वनस्पती कोशो आस्रुती द्वारा पाणी मिलवे छे वनस्पती मूर द्वारा आस्रुती द्वारा पाणी नो सोशन जमिन माधी करे चे, आम कोश मा पाणी अने वायू ना विनी मैमा प्रस्राण एक गत्यनी गटना चे, विबीन अनुओ कोश मा तेमज कोशनी बार उर्जानी जरुरियात द्वारा वहन पामे चे, कोश रस्पटल नम्यता दरावे चे, जे कार्बनी कणू ओनू बनेलू वई चे, तेने लिपीड्स अने प्रोटिंद्स कहे चे, कोश रस्पटल नी तरलता कोश ने खोराक तेमज बाईय परी आवरण माती द्रव्योनू ग्रहन करवा माटे शक्षम बनावे चे, आ क्रिया ने कोश रस्टना अंतह वहन तरीके उड़काई चे, अमीबा आज क्रिया द्वारा तेनो खोराक बिणवे चे, कोश दिवाल, वनश्पथी कोश मा कोश रस्पटल सीवाई पन तेनी बादनी बाजुए एक वदारानू बरड आवरण आवेलू होई चे, जेने कोश दिवाल कहे चे, वनश्पथी कोश मा कोश दिवाल जटिल पदार सेलिलोजनू बने गुवई चे, जे कोश ने मजबूता आपे चे, जेरे जीवन्त वन्यस्पथी कोश आश्रूती द्वारा पाणी गुमावे, त्यारे ती चिमडाई जाई चे, के संकोचन फामे चे, जेती कोश रस्टनी कोश दिवाल दूर थाई चे, आ गटना ने रस संकोचन कहे चे, प्रवूती ये नवाले, रिहोपणा नी छाल, नी उपर नी शपाटी, जे लिली कणिकाओ दरावे, जे जेने हरीत कणो कहे चे, जेमा दिला रंगनू रंजग द्रव्य, जेने क्लोरोफिल कईये ते रहेलू होई चे, मात्रा, जीवंत कोशो माज रंज संकोचन थाई, भृूत कोशो आसरुती द्वारा पाणी नू शोशन करवानी क्षमता दरावता नती, वनश्पती कोश, फूग के बेक्टेरियानी कोश दिवालने खूग मंद बाईय माध्यम्मा मुक्वा चताते तुटी जती नती, आवा मध्यम्मा कोशो आसरुती द्वारा पाणी मिलवे चे, जेती कोश फूले चे, अने कोश दिवाल साथे दबान उत्पन थाई चे, आ समय कोश दिवाल फूलेला कोश सामे समान दबान उत्पन करे चे, जेती कोश ने आ परिवर्तननों खूप सामनों करवो पडे चे, कोश केंद्र कितलाक प्रदेशों अन्य प्रदेशों करता वधारे गेरा बने छे अवे आज प्रमाने मानवना गालनी अंदरनी शपाडी परती चमची वडे कोशो लई तेने काचनी स्लाइड पर मुकी तेने मिथिलीन ब्ल्यू वडे अभी रंजीत करी तेनी स्लाइड बनावी तेनु सुक्सम दर्शक यंत्रमा अउलोकन करवामा आवे तो तेमा गेरो रंग दरावती गोडाकार की अंडाकार जेवी रचना कोशनी मध्यमा जोवा मणे छे आ सम्रचना ने कोश केंद्र कहे छे कोश केंद्र द्वीस्तरीय आवरण दरावे छे तेने कोश केंद्र पठल कहे छे जेना छिद्रो द्वारा द्रव्यो कोश केंद्रनी अंदर दी तेनी बार्नी तरप वहन पामे छे जे परिवहन कोश रस तरप होई छे कोश केंद्र रंगशुत्रो दरावे छे जेरे कोश विभाजन पामे त्यारेज मत्र तेव सडिया जिवा आकानी सम्रचना दरावे छे आर रंगशुत्रो आनू वन्सिक लक्षोनों नू पित्त्रुओ तरप ती तेनी पचीनी पेडी माँ डी एने दी ओक्सी रीबो नुकलीई केसील अनुओना स्वरूकमा वहन करे छे रंगशुत्रो डी एने अने प्रोटीन ना बनेला होई छे डी एने अनूओ कोशोना बंदाराण ने आयो जन्नी आवश्यक माहिती दरावे छे डी एने ना कारियकारी टुकडा ने जनी नो करे छे जेनू कोश मा विवाजन थतू न थी ते डी एने रंगशुत्रीय द्रव्यना भागस्वरूपे होई छे जेनी रचना दूरीना जथा जेवी होई छे ज्यारे कोश विवाजन तरफ आगलवदे त्यारे आ रंगशुत्रीय द्रव्य रंगशुत्र मा परिणा में छे कोशीय प्रजनन मा कोश केंद्र केंद्रस्थ भुमीका बजवे छे जेना द्वारा एक कोश विवाजन पामी ने बे नवा कोशो नो निर्मान करे छे कोश नी रासाइनिक प्रवुतियो द्वारा कोश नो विकास थाए अने ते परीपक्वता तरफ आगलवदे ते माटे अगत्यनो भाग बजवे छे बेक्टेरिया जेवा कितलाक सजीयो मा कोश केंद्र पटलनी गेर आजरीने लिदे कोश नो कोश केंद्रिय प्रदेश ओछो विकास पामेलो होई छे जे नुकलीईक एसीड धरावे छे जेने नुकलीयोईड कहे छे जे सजीयोना कोशो मा कोश केंद्र पटलनो अभाव होई छे तेने आदी कोश केंद्रिय ये प्रोकेरियोटिश औने कोश केंद्र पटल वधारे धरावे तेने सुकोस केंद्रिया एले यू केरियो टिश कहे चे आदी कोस केंद्रिया कोशो मा केटली कोस रसीय अंगीकाओनी गेर अजरी ओई छे जे सुकोस केंद्रिया कोशो मा हवेली ओई छे आवी अंगी काओ ना घणावदा कारियो पाण कोस रसीय भागो द्वारा निर्बट रीते आयजन पामे छे प्रकास संसलेसी आदी कोस केंदरी बेक्टेरिया मानों क्लोरोफिल कोस रसीय पटलनी पुट्टी काओ साथे संक्रायल होई छे परंतु सुकोस केंदरी कोशो नी जेम रंजग कणों साथे होतु नती कोस रस डुंगडीना कोशो के मानवना गालना अंदरना कोशो नू अउलोकन करता जोवा मलिव के कोस रस पटल द्वारा प्रत्यक कोस मोटा प्रदेशने आवरीत करे छे जे खुब आचु अभीरंजक दरावे छे जेने कोस रस कहे छे आम कोस रस पटलनी अंदर आवेला प्रवाही ने कोस रस कहे छे कोस रस विशिष्ट प्रकारनी कोशिय अंगी काओ दरावे छे अने आ बद्धी जंगी काओ कोस माटे विशिष्ट कारियो करे छे कोसी य अंगी काओ पटलो द्वारा आवरीत होई छे आ अंगी काओ आदी कोस कैंदरिय य कोशो मा गेर आजर होई छे ज़रे सु कोस कैंदरिय कोशो मा आजर होई छे पटलनी महत्व वाइरस ना उदारं द्वारा शमजी शकाए जैम के वाइरस कोई पन प्रकार ना पटल दरावता नती तेथी ते जीवन्त लाक्षानिकता धरावता नती। ज्या सुधी या वाईरस जीवन्त सरिर्मा दाखल थे, गुणन नो करे त्या सुधी जीवन्ता धर्शावता नती। कोशिय अंगीकाओ प्रत्यक कोश तेमनी फर्ते बाईय परियावरन थी अलग रेवा पटल धरावेचे। बव कोशिय सजीव विवीद रासानिक प्रक्रियाओ माटे जटिल रजना अने कारियोनी जरूरियातने पहुँची वलवा मोटा अने जटिल कोशो धरावेचे। आ जुदी-जुदी प्रक्रियाओ ने एक बिजाती अलग राखवा माटे कोशो पटल थी आवरीत नानी धचना जने अंगीका कहे ते धरावेचे। आ लाक्षानिकताने कारणे आदी कोश केंद्रिया ने शुकोश केंद्रिया कोश एक बिजाती अलग छे। केटलाक अगत्यनी कोशी अंगीकाओ जेवी के अंतह कोश रजजार, गोलगी प्रशादन, लाइसोजोम्स, कनाप सुत्रो, रंजक कनो अने रजदानियों छे। कारण के तेओ कोशो मा केटलाक घणा विशिष्ट कारियों करेचे। हवे आपने आ अंगीकाओ विशे एक पची एक जोईशु, अंतह कोश रजजार, तेनु स्थान सुकोश केंद्री कोशना समग्र कोश रजना विश्टार मा आवेली होई छे। तेनी रजना, ते लांबी, नलीका मैं के गुडाकार, अथवा कोथली जेवी पुटीकाओ जेवी रजना दरावे छे। अंतह कोश रजजार नी पटली ये समरजना, कोश रज पटलनी समरजना ने शमान स्वरूपे होई छे। ते बे प्रकार निवाई छे। एक, खरबचडी के कणी का मैं अंतह कोश रजजार अने बे, लीसी अंतह कोश रजजार। खरबचडी अंतह कोश रजजार नी सपाटी पर रिबोजोम सावेला होई छे। ते प्रोटीन समस्लेशन नू कारिय करे छे। ज्यारे, लीशी अंतह कोश रजजार नी सपाटी पर रिबोजोम स्वतान न थी। ते लीपीड तथा स्टीरोईड संसलेशन करवामा मददरू थाय छे। तेना कारियो, ते कोश मा जरूर यातने आधारे निर्मान पामेल प्रोटीनस ने विविद स्थानोय मोकले छे। ते चर्बीना आणूओनू संसलेशन अने प्रोटीननू निर्मान करी, तेनो कोश रस पटलना बंदारण मा तेमज केटला कुस्से चको अने अंतस्त्राव तरिके कारिय करे छे। ते कोश नी केटलीक जय रासानिक प्रहुतियो माटे कोश रसिय बंदानिय सपाटी पुरी पाडे छे। प्रुष्टवंसी प्राणियो ना यक्रूत ना कोशो ना समो मा घणा विशारी द्रव्यो अने दवाओने बीन विशारक बनावानी अगत्यनी भुमी का भजवेचे। बिजी अंगी का गोलगी प्रशादन। आ अंगी कानो सव प्रतम वर्णन कैमीलो गोलगी नामना विज्ञानी के करिवतु। त्यनी रचनामा एक बिजाने शमांतर थप्पियो मा घुटवाएली बुटिका ओवाई छे। जेने सिस्टर नी कहे छे। गोलगी प्रशादन ना पटलो केटली कवार अंतर कोसरस जार ना पटल साथे जुडायेली वहे छे। जे थी ते अन्य जटील कोसीय पटल तंत्रनो भाग बनावे छे। तेना कारियो गोलगी प्रशादन द्वारा अंतर कोसरस जार द्वारा संसलेशी द्रव्योनू पैकेजिंग करीने कोस्टनी अंदर तथा कोस्टनी बार मक्त करवामा आवे छे। पूटी काओमा निपजोनू पैकेजिंग करवो अने रुपान तरन करवो तेमस तेमा तेवोनो संग्र करवाना कारियो करेचे। किटला किश्याओमा सरण सरक्राओमा थे जटिल सरक्राओनू निर्मान करेचे। ते लाइसोजोम्स ना निर्मान साथे पन संक्रायल छे 3G अंगी का लाइसोजोम्स कोश्णू चर्ग द्रव्य के कच्राने त्यजता तंत्रना प्रकार तरीके लाइसोजोम्स वही छे कोई पन विदेसी द्रव्य तेमस टूटेली कोशिय अंगी काओनू पाचन करीने तेना पोन कोश्ण ने ते स्वच्छ राखवानू कारिय करे छे जिवा के बेक्टेरिया, खोराग, के जुनी अंगी काओ नास्थवाने आरे होई तेनू लाइसोजोम्स विघटन करी तेने नाना टुकडाओमा फेरवे छे पाचन माटेना सक्रिय उसे चक दरावती होवा थी ते पाचन करी शके छे जे बदा कार्बनिक द्रव्यने तूडवानी ख्षम्ता दरावे छे एना पचिनी अंगी का रंजक कनो मात्र वनस्वति कोशोमा होई चे जे बे प्रकार ना होई चे एक क्रोमोप्लास्टिट्स जने रंग कनो कहिए औने बे लुकोप्लास्ट जने स्वेत के रंग हीन कनो कहिए रंजक कनो एटले के रंग कनो क्लोरोफिल रंजक द्रव्य दरावे तो ते अरीत कनो तरीके उड़खाई छे, जे प्रकास संसलेशन माटे खना अगत्य ना होई छे, अरीत कनो पीडा के नारंगी रंजक द्रव्यो पन वदारामा धरावे छे रंग हीन कणो प्राथ्मिक कक्सानी अंगी काओ छे के जेमा स्टार्च, चर्बी अने प्रोटीन कणी काओनो संग्र थाय छे रंजक कणो ना अंत्रिक कायो जन्मा गणा बदा पटलिय स्तरो द्रव्यमा लटकता आवेला होय छे जेने स्ट्रोमा के आधारक कहे छे रंजक कणो नी बाईय सम्रचना कणाप सुत्रो जेवी समान होय छे कणाप सुत्रो नी जेम पुताना डियेने अने रिबोजोमस पन धरावे छे एना पचीनी अंगी का रसदानियो गण के प्रवाही पदार्थो नो संग्र करती कोतली जेवी रचनाने रसदानियो कहे छे जे प्राणी कोश मा नाना कदनी अने वनस्पती कोश मा गणा मोटा कदनी होय छे के ट्लिक वनस्पती कोशो मा केंदरस्थ रसदानी कोश ना कदनो पच्चास्ती नियो टका भाग रोके छे वनस्पती कोशो मा रसदानियो कोशीय द्रव्यो द्वारा भरेली हवा थी कोश ने आसुनता अने बरडता आपे छे वनस्पती कोश ना जीवन मा अगत्य ना घणा द्रव्यो जिवा के एमिनो एसिड्स, सरकराओ, विवित कार्बनीक एसिड्स अने केतलाग प्रोटीन्स नो संग्र रसदानियो मा थाई छे कोशिय चया पचै दर्म्यान विक्षेप सर्जाता ते पोतानाज कोश नो पाचन करी ना के छे उदारन तरीके जियारे कोश इजा ग्रस्त बने त्यारे ते टूटे छे अने ते पोतानाज उच्छे चको द्वारा पोतानाज कोश नो पाचन करी ना के छे आथी लाइसोजोम्स ने कोश नी आत्म घाती कोथडियो तरीके उलखाये छे लाइसोजोम्स आवरीत पटलिय कोथडियो जेवी रचना छे के जे पाची उच्से चको धरावे छे आ उच्से चको कणी काम एटलेके खरबचडी अंतह कोश रस जार द्वारा निर्मान पामे छे कणाब सुद्ध जीवन नी विवीद राशायनिक प्रवुतियो माटे उर्जा नी जरूर पड़े छे जे उर्जा ATP एडिनोसाइन ट्राई फोस्पेड ना स्वरूपमा कणाब सुद्धरो द्वारा मुक्त थाई छे कोश ना उर्जा चलन के शक्ती चलन तरीके ATP उड़काई छे यांत्रिक कारिय माटे अने नवा राशानिक संयोजनो बनाव माटे सरीर माँ ATP ना स्वरूपमा उर्जानो संग्र करवामा आवे छे आम कणाब सुद्धरो ने कोश ना सक्ती गरो तरीके उड़क्वामा आवे छे कणाब सुद्धरो बे आवरन धरावे छे बाईय आवरन गणुखरू चिद्रिष्ट वय छे जयरे अंतह आवरन उंडा अंतह प्रवर्धो धरावे छे जे ATP निर्मान माटेने रासानेक प्रक्त्रियाओ माटे विशान सपाटी नून निर्मान करे छे कणाब सुद्धरो पोताना DNA अने रिबोजोंस तेमज पोताना केटलाक प्रोटीन्स नून निर्मान करवानी क्षमता दरावे छे जेती कणाब सुद्धरो वदारे मजबुत अंगी काओ छे अमीबा जिवा एक कोशिय सजीयो मा अन्यदानी जेने खोराक नो संग्र करती रजधानी पन कईये छे एक खोराक द्रव्यो दरावे छे जेने अमीबा उप्योग मा लेये छे केटलाक एक कोशिय सजीयो विशीष्ट प्रकानी रजधान्यो पन दरावे छे जे वदाराना पाणी नो अने केटलाक नकामा पदार्थो नो कोशमा दी त्याग करे छे आम प्रत्यक कोश पुतानी रचना नकी करे छे अने प्रत्यक कोश पोतानी कारिय करवानी क्षम्ता दरावे चे, आम कोश दरेक सजीवनों पायानों बंदानिय तेमज क्रियात्मक एकमपान चे दरेक विद्यार्चियों ने जणावनों के पोतानी नौटबुक मां आ प्रक्रण मां आपेल दरेक प्रस्णों, तेमज स्वाध्याय मां आपेल दरेक प्रस्णों ना जवाबो लखी तयार करवा अबार